जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। तो फाइनली रेलवे की तरफ से अप्रेंटिसशिप की जानकारी आपके लिए लेकर आ चुके हैं, जिसका फॉर्म अभी भी भरा जा रहा है। हम बात करें ईस्टर्न रेलवे की तरफ से आया नोटिफिकेशन के बारे में, जैसे कि आप ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं ईस्टर्न रेलवे की तरफ से जारी किया गया। ऊपर यहाँ पर आपको साफ तौर पे लिखा हुआ नजर आ रहा होगा। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो ये आपका जो अप्रेंटिसशिप का नोटिफिकेशन है आरआरसी की तरफ से जारी किया गया 2022-2023 के अंतर्गत। नोटिफिकेशन की डेट की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं date of publication of notification on website 23/9/2022 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। Open date and online application का यहाँ पर देखेंगे तो उनतीस नौ दो हज़ार बाईस, मतलब कि तीस नौ दो हज़ार बाईस से फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है और फॉर्म भरने की जो क्लोजिंग डेट रखी गई है वो उनतीस दस दो हज़ार बाईस रखी गई है। मतलब आपके पास अभी भी समय है, फॉर्म भरना चाहते हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं। नीचे आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो आपको यहाँ पर डिवीजन वाइज यहाँ पर देखने को मिल जाती है वैकेंसी। जैसे कि फर्स्ट डिवीजन में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको ज़्यादातर ट्रेड देखने को मिल जाते हैं। मैं स्क्रॉल करके यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर आपको फीटर, इसके बाद वेल्डर, मैकेनिक मोटर व्हीकल और मैकेनिक डीजल और machinist, carpenter, painter, lineman general और वायरमैन या refrigeration and air conditioning mechanic. और नीचे आप आ जाएंगे तो आपको इलेक्ट्रीशियन, मैकेनिक टूल मेंटेनेंस और टोटल यहाँ पर आपको सीट देखने को मिल जाती है दो सौ सड़सठ यहाँ पर आपको एक डिवीज़न में देखने को मिल जाती है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको बी नंबर पर एक और यहाँ पर वर्कशॉप का नाम दिया गया है लिल्लूह, ठीक है। और इसमें जो आपका निकाला गया है यहाँ पर आप देखिए, इसमें आपका फीटर है, मशीनिस्ट है, टर्नर है, वेल्डर है, पेंटर जनरल है, इलेक्ट्रीशियन है, वायरमैन है और रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग आपका ट्रेड रखा गया है। दो सौ उनचास आपको इस डिवीज़न में देखने को मिल जाती है। टोटल आप यहाँ पर डिवीज़न काउंट करेंगे तो इकतीस सौ पंद्रह यहाँ पर सीट खाली है, जिसमें केवल आईटीआई के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है, आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर बात करें कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए तो देखिए क्वालिफिकेशन यहाँ पर आपका दसवीं का मार्कशीट होना चाहिए प्लस आईटीआई का मार्कशीट होना चाहिए। जिस ट्रेड का यहाँ पर आपको जिक्र किया गया उस ट्रेड से आपका आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए, तभी आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, अन्यथा आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। एज लिमिट की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एज जो यहाँ पर रखा गया है पंद्रह से चौबीस वर्ष के जो छात्र हैं फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। जो छात्र एस सी एस टी के अंतर्गत आते हैं उनको पाँच वर्ष की छूट देखने को मिल जाती है और जो छात्र ओबीसी के अंतर्गत आते हैं उनके लिए यहाँ पर तीन साल की छूट देखने को मिल जाती है। तो फॉर्म भरने वाले छात्र इस बात को ध्यान रखिएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आप यहाँ पर देखेंगे तो टेन प्लस टू यहाँ पर साफ तौर पे लिखा गया, प्लस आप ध्यान रखिएगा आपका पचास परसेंट आपका दसवीं में होना चाहिए और आईटीआई जो आपका कंप्लीट होना चाहिए एनसीबीटी से या एससीवीटी से कंप्लीट है, कोई दिक्कत नहीं है, आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे।
इसके बाद यहाँ पर कुछ ट्रेड होते हैं जो कि आठवीं पास के होते हैं, जैसे कि वेल्डर, गैस इलेक्ट्रिक या सीट मेटल वर्कर, लाइनमैन और वायरमैन और कारपेंटर या पेंटर जनरल से। इसमें जो छात्र आठवीं पास के अंतर्गत आईटीआई कंप्लीट कर चुके हैं एनसीबीटी से या एससीवीटी से, वो लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा। इसमें आपका मेडिकल फिटनेस का सर्टिफिकेट भी लगेगा, तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा। सिलेक्शन की बात करें तो इसमें जो आपका सिलेक्शन होने वाला है मेरिट बेस पे होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर साफ तौर पे लिखा गया है जो यहाँ पर छात्र अप्लाई करेंगे फॉर्म को, इनका मेरिट बेस पे ही सिलेक्शन होगा। दसवीं प्लस आईटीआई का एक मेरिट तैयार किया जाएगा और उसी मेरिट पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। नीचे आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर आपको इसके बारे में कुछ अदर भी जानकारी देखने को मिल जाती है। एप्लीकेशन फीस की कितने रुपए इसमें फीस चार्ज लगने वाला है, जो कि नॉन रिफंडेबल है और इसमें आपका सौ रुपये चार्ज लगने वाला है। और ध्यान रखिएगा एस सी एस टी और यहाँ पर वुमेन कैंडिडेट को छोड़कर बाकी सबका यहाँ पर फीस लगने वाला है। नीचे आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो कैसे फॉर्म को अप्लाई करना इसकी सारी जानकारी इन्होंने दे रखी है। वैसे मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आपको अप्रेंटिसशिप की ऑफिशियल वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है, क्योंकि बिना रजिस्ट्रेशन के आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो अप्लाई नहीं होगा। तो नीचे आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने रजिस्ट्रेशन का लिंक दे रखा है, आप वहाँ से एक क्लिक करके मोबाइल के द्वारा आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। और कोई भी आपको अदर जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर डॉक्यूमेंट के बारे में बताया गया है क्या क्या डॉक्यूमेंट इसमें आपका लगने वाला है। तो डॉक्यूमेंट यहाँ पर जैसे आप सिंपल फॉर्म को अप्लाई करते हैं, जो जो यहाँ पर डॉक्यूमेंट आईटीआई के अनुसार आप फॉर्म को कोई भी अप्लाई करते हैं, सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पर लगने वाले हैं, इस बात को आप ध्यान रखिएगा।